इस वीडियो से आज हम सीखेंगे संख्या रेखा यानी नंबर लाइन पर पूर्ण संख्याओं यानी होल नंबर्स का योग यानी एडिशन, व्यवकलन यानी सब्ट्रैक्शन और गुणन यानी मल्टीप्लिकेशन की संक्रियाएँ। पूर्ण संख्याओं की संख्या रेखा शून्य से शुरू होती है और अनंत तक चलती जाती है। चलिए जानते हैं संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं का योग कैसे व्यक्त किया जाता है। यहाँ देखिए, इस टोकरी में पाँच फल है। अगर इनके साथ दो और फल रखे जाएँ तो कितने फल होंगे? इसे प्राप्त करने के लिए हमें पाँच और दो को जोड़ना होगा। आइए इसे संख्या रेखा पर व्यक्त करें। पहली संख्या है पाँच, इसलिए हम संख्या रेखा पर पाँच से प्रारंभ करेंगे। चूँकि इसमें दो जोड़ना है, इसलिए हम दाईं ओर दो कदम पाँच से छह और छह से सात चलेंगे। कदम व्यक्त करने के लिए तीरों का प्रयोग करेंगे, जिनका सिरा दाईं ओर होगा। अंतिम तीर का सिरा बिंदु सात की तरफ़ इशारा करता है। इसी प्रकार पाँच और दो का योग सात है, यानी पाँच धन दो बराबर सात। अब चलिए जानते हैं संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं का व्यवकलन कैसे व्यक्त किया जाता है। मान लीजिए पाँच फलों से अगर हम दो फल निकाल लेते हैं तो कितने फल बचेंगे? इसे प्राप्त करने के लिए हमें पाँच से दो घटाना होगा। आइए इसे संख्या रेखा पर व्यक्त करें। पहली संख्या है पाँच, इसलिए हम संख्या रेखा पर पाँच से प्रारंभ करेंगे। क्या आप बता पाएँगे अब हमें किस ओर चलना चाहिए? सोचिए सोचिए। चूँकि इस संख्या से हमें दो घटाना है, इसलिए हम बाईं ओर दो कदम पाँच से चार और चार से तीन चलेंगे। कदम व्यक्त करने के लिए तीरों का प्रयोग करेंगे जिनका सिरा बाईं ओर होगा। अंतिम तीर का सिरा बिंदु तीन की तरफ़ इशारा करता है, इसलिए पाँच और दो का व्यवकलन तीन है, यानी पाँच ऋण दो बराबर तीन। अब चलिए जानते हैं संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं का गुणन कैसे व्यक्त किया जाता है। यहाँ देखिए, इस टोकरी में पाँच फल है। अगर इसके साथ इतने ही फलों की और दो टोकरियाँ रखी जाती है तो कितने फल होंगे? इसे प्राप्त करने के लिए हमें तीन गुणा पाँच करना होगा। आइए इसे संख्या रेखा पर व्यक्त करें। योग या व्यवकलन की तरह यहाँ हम पाँच से प्रारंभ नहीं करेंगे, बल्कि शून्य से प्रारंभ करेंगे। चूँकि पाँच फल तीन बार दोहराए गए हैं, इसलिए हम शून्य से प्रारंभ कर पाँच मात्रक दूरी यानी यूनिट डिस्टेंस के तीन कदम शून्य से पाँच, पाँच से दस और दस से पंद्रह चलेंगे। कदम व्यक्त करने के लिए तीरों का प्रयोग करेंगे जिनका सिरा दाईं ओर होगा।
अंतिम तीर का सिरा बिंदु पंद्रह के तरफ़ इशारा करता है, इसलिए वह दी संख्याओं का गुणनफल यानी प्रोडक्ट है, यानी कि तीन गुणा पाँच बराबर पंद्रह। इस वीडियो में आज हमने सीखा संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं का योग, व्यवकलन और गुणन की संक्रियाएँ कैसे की जाती है। अगले वीडियो में हम इसके उदाहरण देखेंगे।